दोस्तों, हमारे देश में इतना विकास हुआ है, इतना विकास हुआ है कि अब विकास भी कह रहा है कि अब बस कर दो, बंद कर दो, इतना विकास मत कीजिए, क्योंकि हम इस विकास को सहन नहीं कर पा रहे हैं। दोस्तों, एक बार आपको याद होगा, आज तक पर एक इवेंट हो रहा था जहां पर प्रधानमंत्री के दीदार करने के लिए लोगों को टिकट, जी हाँ टिकट बेचे गए थे आज तक के कॉन्क्लेव में। और मोदी जी यहाँ पे मंच से बता रहे थे कि 9 साल तो छोड़ दीजिए, हम इस साल के 75 दिन हुए हैं और 75 दिन में मैं यहाँ पे खड़ा हूँ और 75 दिन के विकास को मैं गिना देता हूँ कि मैंने कितना विकास किया है। और मोदी जी ने विकास 3 मिनट में गिना दिया कि उन्होंने देश का कितना जो है उद्धार किया है, कितना देश में विकास किया है। ऐसे ही हेडलाइन छप रहे थे, आप स्क्रीन पर देखिए दोस्तों, मैं आपको दिखाना चाहूंगी, ये बहुत अहम खबर है आपके लिए। देखिए, आज तक ने लिखा कि इस साल के 75 दिन में क्या-क्या विकास हुआ, PM Modi ने बस 3 मिनट में गिनाए सभी बड़े काम। 3 मिनट में, जी हाँ, मोदी जी ने अपने पार्टी के विकास का पूरे मंच पर बखान कर दिया कि हमने इतना विकास किया है। लेकिन चलिए आपको ले चलते हैं जिस झंडे दिखा दिखा कर मोदी जी ने देश को वन्दे भारत दिया है, देश की जनता का उद्धार किया है, उस वन्दे भारत में क्या हो रहा है। दरअसल दोस्तों, वन्दे भारत ट्रेन जो है, उस ट्रेन में यात्री सवार थे, पैसेंजर समझ रहे हैं ना, यात्री सवार थे। और उस ट्रेन की छत जो है इतना ज़्यादा विकास से मजबूत थी कि बारिश आई ना तो पूरा ट्रेन पानी से भर गया, पूरा ट्रेन जो है पानी में छप छप छैया करने लगा। जो बरसात में बच्चे नहीं करते हैं, वैसे बड़े-बड़े लोगों के सामने ये आफत आ गई। अब ये वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रही है। अभी हाल ही के दिनों में लोगों ने रेल मंत्री से इस्तीफा मांगा था तो हमारी गोदी मीडिया ने कहा था कितने कर्मठ, कितने जुझारू नेता हैं, डटे रहे, साइड पर बैठे रहे, फोटो वोटो शेयर कर दिया गया था। लेकिन आज देखिए, जिस ट्रेन को झंडी दिखा दिखा कर कहा गया कि हमने देश को सौगात दिया, देश में एक नई उड़ान, नया पंख लगा दिया, उस पंख की क्या, क्या हालत है। इससे पहले भी उद्घाटन के कुछ दिन बाद पशुओं के टकरा जाने से आगे का हुलिया थोबड़ा जो है वो बिगड़ गया था। लेकिन एक बार फिर से वन्दे भारत ट्रेन की क्या स्थिति है, एक एक करके मैं वो तमाम ट्वीट्स आपको दिखाना चाहूंगी जो इस वक्त आग की तरह वायरल हो रहा है दोस्तों। और मोदी जी का ये विकास जो है कितना सच्चा है और कितना पक्का है और कितना ठोस है, ये आप खुद डिसाइड कीजिए, क्योंकि जो विकास हुआ है उस विकास की गंगा में आज आम जनता भी बह रही है, क्योंकि इस गंगा का जो पानी है वो लोगों के सर के ऊपर से बह रहा था। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको कुछ और जो तस्वीरें हैं वो दिखाना चाहूँगी जो इस वक्त सोशल मीडिया पर काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रहा है। मनीष कुमार एडवोकेट जो है वो वन्दे भारत की एक तस्वीर शेयर कर रहे हैं जहां पर यात्री जो है पूरे पानी से लबालब हैं। ट्रे जो होता है जिसमें खाना आता है, उस ट्रे में पानी भरा हुआ है। ट्रे लगाया जा रहा है ताकि पानी से बचाव किया जा सके। महिलाएं, बच्चे सब भींग रहे हैं, लगेज सब कुछ भींग रहा है। ऐसा विकास हुआ है। इतनी मजबूत है दोस्तों कि टूटने से भी टूट नहीं रहा है। इतनी मजबूती है कि एक पानी बरसा तो छत से भरभरा के पानी नीचे गिरना शुरू हो गया। आ, मनीष कुमार एडवोकेट लिखते हैं कि मोदी जी सारा विकास नकली कर रहे हैं। वन्दे भारत एक्सप्रेस में यात्रा के दौरान बारिश का भी लुत्फ उठा सकते हैं। तो मनीष कुमार जो है वो इस पूरे मामले पर ट्वीट कर रहे हैं। आगे आपको कुछ और ट्वीट्स दिखाना चाहूँगी दोस्तों, वो भी देखिए। सूर्य प्रताप सिंह आईएएस रिटायर्ड अफसर है, वो लिखते हैं कि वन्दे भारत में छाता लेकर बैठना है, नाली से गैस की तरह क्या इस पानी से बिजली बन सकती है, कोई वैज्ञानिक सोच रहा है। जनरल जनरल नरभक्षी नाम के एक पेज है, उसने भी इस वीडियो को शेयर करते हुए लिखा है कि भीषण गर्मी से परेशान है, आइए वन्दे भारत में मानसून का पूरा मज़ा लीजिए। किस तरीके से जो है यहाँ पर मानसून का मज़ा लिया जा रहा है। आ, जय यादव जो है वो ट्वीट करते हुए लिखते हैं कि वन्दे भारत एक्सप्रेस के यात्रियों को ट्रेन में ही बारिश के मौसम का लुत्फ उठाने की व्यवस्था की गई है। तो ये सारी चीज़ें जो है लोग लिख रहे हैं कि क्या हो रहा है देश में, कितना विकास हुआ है। कांग्रेस केरला लिखती है कि farewell blankets, hello umbrellas, Vande Bharat redefines comfort. किस तरीके से जो है यहाँ पर छाता लेकर बैठने की ज़रूरत हो गई है इस ट्रेन के अंदर। यहाँ पर जो विकास है वो ऐसा ही नज़र आ रहा है। आगे आपको एक और ट्वीट दिखाना चाहूँगी दोस्तों। विनोद कापड़ी जो है पत्रकार, वो ट्वीट करते हुए लिखते हैं कि वन्दे भारत वाह, जय हो फैंसी ड्रेस की। आगे आपको और ट्वीट्स दिखाना चाहूँगी दोस्तों, जिसमें इस पूरे वन्दे भारत की पोल पट्टी कैसे खुल रही है वो लोगों के ज़रिए मज़े ले लेकर के ट्वीट किया जा रहा है। लोग कह रहे हैं कि आखिर इतना विकास देश का हो चुका है कि अब बस कर दीजिए, बंद कर दीजिए, क्योंकि इतना विकास जो है देश सहन नहीं कर पा रहा है। ऐसे ही तमाम ट्वीट्स है दोस्तों सोशल मीडिया पर, आप भी जाकर सर्च कर सकते हैं, देख सकते हैं। इस वक्त वायरल हो रही है, काफ़ी ज़्यादा लोग जो है इस पर अपनी अपनी प्रतिक्रिया दे रहे हैं कि जो मजबूती, जो देश की तरक्की, जो देश की ऊंचाइयों की बात की जा रही थी, तीन मिनट में पचहत्तर दिनों का, जी हाँ पचहत्तर दिनों का विकास गिनवा दिया, अपनी योजनाएं गिनवा दी, वो वन्दे भारत देखिए क्या हाल है, उस वन्दे भारत का क्या हाल है। आप क्या सोचते हैं दोस्तों, आपकी क्या राय हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और थैंक्स बटन को ज़्यादा से ज़्यादा उपयोग कीजिए ताकि हमारी आज़ाद पत्रकारिता को इससे बल मिलता रहे।